गाइस मैं आज आपको पानेरा हिल्स दिखाने वाला हूँ। सो गाइस अभी मैं आ चुका हूँ पानेरा हिल के पास। मंदिर में चढ़ावे के लिए लेके जाना चाहते हो तो यहाँ से आप लेके जा सकते हो। और यहाँ पे टोटल 500 से 600 सीढ़ी है अप्रोक्सीमेट। कितनी बार आते हो?
साल में एक दो बार तो होता ही है, क्योंकि हमारा तो नज़दीक है, 15 मिनट होता है घर से आने में तो।
ओके। सो गाइस मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त देव। सो अभी मैं आ चुका हूँ वलसाड नेशनल हाईवे 48 के पास मैं खड़ा हूँ। यहाँ से मैं जाने वाला हूँ अतुल और वहाँ से मैं जाने वाला हूँ पानेरा हिल्स। तो गाइस मैं आज आपको पानेरा हिल्स दिखाने वाला हूँ, दिखाता हूँ आपको रास्ता पानेरा हिल जाने के लिए। तो गाइस अभी मैं खड़ा हूँ अतुल ओवरब्रिज के पास और आप मेरे पीछे देख सकते हैं। तो यहाँ से हमें राइट साइड मुड़ना है और सामने ही आप देख सकते हो पानेरा हिल्स। तो गाइज मैं जाने वाला हूँ पानेरा हिल्स। तो गाइज वीडियो में बने रहे। पानेरा हिल्स की आज मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और कमेंट ज़रूर करना।
सो गाइज़ अभी मैं आ चुका हूँ पानेरा हिल के पास। आप पानेरा हिल्स आते हो तो यहाँ से आपको आना है और यहाँ पे ये बहुत ही बड़ा सा पार्किंग एरिया है, यहाँ पे आप पार्किंग कर सकते हो। मंदिर में चढ़ावे के लिए लेके जाना चाहते हो तो यहाँ से आप लेके जा सकते हो। तो सामने प्रवेश द्वार है, यहाँ से हमें ऊपर जाना है, तो चलिए चलते हैं ऊपर। सो गाइस पानेरा हिल्स के ऊपर मैं अभी जा रहा हूँ और यहाँ पे टोटल 500 से 600 सीढ़ी है अप्रोक्सीमेट। तो अभी दोपहर का टाइम हुआ है 2:40 और अभी के टाइम मतलब इतने दोपहर में गर्मी के टाइम में ऊपर जा रहा हूँ। तो दिखाता हूँ आगे का नज़ारा आपको। सो गाइज आप जब सीढ़ी चढ़ रहे हो तो बीच बीच में आपको छोटी मोटी स्टॉल भी दिखाई देगी और सीढ़ी की दोनों ओर आपको पूरा जंगल दिखाई देगा।
यहाँ पे गन्ने का जूस मिलेगा और यहाँ पे नींबू शिकंजी यानी नींबू का शरबत होता है वो मिलेगा। और हमें जाना है ऊपर। मई का टाइम है इसलिए अभी बहुत कम श्रद्धालु आ रहे हैं। जब नवरात्रि में माता की आठम होती है तब यहाँ पे बहुत ही बड़ा मेला लगता है। तो दूर दूर से यहाँ पे अलग अलग स्टेट से लोग माता के दर्शन के लिए आते हैं। तो ऊपर पहुँचते ही आपको मंदिर के बारे में और पानेरा हिल्स के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा। सो गाइस, अभी मैं तकरीबन तकरीबन पहुंच ही गया हूं। यहाँ पे दो रास्ते मिलेंगे मंदिर तरफ जाने के लिए। यहाँ से मैं ऊपर आया हूँ और यहाँ से आप जाओगे तो मंदिर के पास पहुँच जाओगे। और एक ये रास्ता है, यहाँ से भी आप माता के मंदिर के पास पहुँच सकते हो। और यहाँ पे रामेश्वर महादेव का मंदिर है, तो हम लास्ट में जब रिटर्न आएंगे तब आपको दिखाएंगे। तो हम जल्दी से ऊपर पहुँचने के लिए यहाँ से जाने वाले हैं, तो हम पहुँच जाएंगे मंदिर पे जल्दी से। सो गाइस, अभी मैं पावागढ़ गया था, वहाँ पे रोपवे में से उतरने के बाद तकरीबन 300 सीढ़ी है, वहाँ पे इतनी मुझे थकान नहीं हुई थी, लेकिन यहाँ पे 600 सीढ़ी चढ़ने के बाद मेरी हालत ख़राब हो गई है। लेकिन फाइनली हम पहुँच चुके हैं माता जी के मंदिर के पास। सो गाइस, नज़दीक से आओगे तो यहाँ से आपको आना पड़ेगा और यहाँ पे मंदिर में जाना है। सामने के रास्ते से आओगे तो यहाँ से आप आओगे और मंदिर में इधर इधर जाना है। और सामने ही चांद पीर बाबा की दरगाह है, तो वापस हम मंदिर के दर्शन करके आएंगे, उसके बाद आपको दिखाता हूँ चांद पीर बाबा। सो यहाँ से मंदिर में चढ़ावे के लिए माता जी के चुनरी वगैरह आप ले जाना चाहते हो तो ले जा सकते हो।
सो गाइस ये देख सकते हो आप माता जी का मंदिर। सो गाइस ये है मंदिर। सो ये हनुमान जी का मंदिर है और हनुमान जी के मंदिर के सामने चंडिका, अंबिका और नवदुर्गा माता का मंदिर है। तो चलिए आपको माता जी के दर्शन करवाता हूँ।
450થી 500 વર્ષ પહેલાંની આ વાત છે કે જે સમયે આપણે હિન્દુ ધર્મમાંથી પરિવર્તન કરીને મુસલમાન વધારે બનાવવામાં આવતા, તે સમયે છત્રપતિ શિવાજી જે મહારાષ્ટ્રના આપણા રાજા હતા, તો એમણે તે સમયે એમની આર્થિક પરિસ્થિતિ બહુ સારી નહીં હતી ને એમનું રાજ્ય પણ મોગલ લોકોના આધીન હતું. તો એ સમયના અંદર છત્રપતિ શિવાજીની માએ જે ત્યાંથી ભાગીને આ જંગલમાં શિવાજી રાજાને જન્મ આપ્યો. જન્મ આપ્યા પછી શિવાજી રાજા 16થી 17 વર્ષના થયા તે અરસામાં જે સુરતની કોઠી 24 વાર લૂંટવામાં આવી એ આ સ્થળો ઉપરથી લૂંટવામાં આવી. અને તે સમયના અંદર શિવાજી રાજાએ જે પોતાનું સૈન્ય બળ હતું તેના સાથે રહીને આ જગ્યા ઉપર માતા ચંડિકા, અંબિકા અને નવદુર્ગા આ દેવીઓનો એની કુળદેવી છે, જેને તુળજા ભવાની પણ કહે છે, તો એમની સ્થાપના કરીને અહીંથી 24 વાર સુરતની કોઠી લૂંટી અને એ બધું ધન એકત્ર કરીને એ પૂનામાં જઈને પાછું પોતાનું રાજ પ્રાપ્ત કર્યું, જે પોતાના પિતાનું રાજ હતું શાહજી રાજેનું. ને ત્યાર પછી એમણે ત્યાં પોતાનું રાજ્ય સ્થાપિત કરીને મુઘલ શાસનનો નેસ્તો નાબૂદ કર્યું અને હિન્દુ રાજ્યનું પાછું સ્થાપન કર્યું. ને ત્યાર પછી એ રાજ્ય ફેલતું જ ગયું. આપણું ગુજરાતથી માંડીને રાજસ્થાન, ઉજ્જૈન તક એમણે રાજ્યની સ્થાપના કરી અને મોટું સૈન્ય બળ ઊભું કર્યું અને મુઘલ સામ્રાજ્યનો એક વડો સમૂચો નાશ કર્યો. એ ઇતિહાસ આ માનો અહીંયા છે. ત્યારથી જે બ્રાહ્મણોને પ્રતિષ્ઠા કરવા માટે બોલાવેલા 3 બ્રાહ્મણોને, તો તેનું જ વંશ અહીંયા રાજ કરે, તેનું જ વંશ અહીંયા પૂજા કરે અને તેનું જ વંશ અહીંયા સેવક તરીકે રહે. ત્યારથી આ વારસાગત અમારું ચાલતું આવ્યું છે. અમારી કમસે કમ 7મીથી 8મી પેઢી અહીંયા આ પૂજારી તરીકે રહી છે. અમારી 8 પેઢી અગાડી યુપીથી અમે અમારા બાપ દાદા લોકો અહીંયા આવેલા અને કન્નૌજના અમે બ્રાહ્મણ, કાનકુબ્જ બ્રાહ્મણ, એટલે અમારી સરનેમ કનોજિયા. જય માતાજી.
सो गाइज़, मैंने मंदिर का दर्शन करवा दिया है आपको। यहाँ पे चंडिका, चामुंडा और नव दुर्गा माता का मंदिर है और मंदिर के सामने ही हनुमान जी का मंदिर है। मंदिर के ठीक सामने कालिका माँ का मंदिर है। सो मंदिर के बाजू से आपको एक रास्ता जाएगा यहाँ से सीधा, वो आपको लेके जाएगा काली माँ के मंदिर के पास। सो गाइज़, अभी मैंने चंडिका, चामुंडा और नव दुर्गा माता के दर्शन कराए आपको। अभी मैं जा रहा हूँ काली माँ के मंदिर के पास और उसके पीछे एक स्टोरी है। सो पहले के टाइम पे चारों माताएं साथ में रहती थी, लेकिन आपसी कुछ उलझनों के कारण इनमें झगड़ा हो गया और कालिका माता रूठ कर वहाँ पे सामने गुफा के अंदर चली गई। ये आप देख सकते हो पूरा ब्रिज है काली माँ के मंदिर तक पहुँचने का रास्ता। यहाँ का नज़ारा बिल्कुल अमेजिंग है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप शाम के टाइम आओगे तो आप सनसेट पॉइंट देखने को मिलेगा। और सामने आप देख रहे हो वहाँ पे अतुल फैक्ट्रिया है। सो ठीक सामने माता जी का मंदिर है, तो चलिए चलते हैं। सो गाइज़, आपको मैं दर्शन कराता हूँ काली माता के। ये काली माँ के मंदिर की और आप जाते हो तो वहाँ पे आपको ये झील मिलेगी छोटी सी। ये आप ऊपर देख रहे हो, ये पूरा फ्रॉट है, तो इसके बारे में भी आपको मैं बताने वाला हूँ। सो गाइज़, अभी मैं आ चुका हूँ मंदिर के पास और आपको मैं दर्शन करवाता हूँ माता जी के। ये आप देख सकते हो वहाँ पे काली माँ छुप के बैठी है अंदर। कुछ ऐसा है माता जी का मंदिर। सो गाइज़, ये दूसरा रास्ता है, आप नीचे देख सकते हो वहाँ पे ये अतुल की ओर से आप आ सकते हो। तो पानेरा हिल्स पे आने के लिए, माता जी के दर्शन करने के लिए आप दो जगह से आ सकते हो। एक तो मैं जहाँ से आया हूँ वहाँ से, और दूसरी जगह है आप अतुल से आ सकते हो। तो मैं आपको एक रास्ता दिखा देता हूँ ऊपर से कि आप कहाँ से आ सकते हो। आप पीछे देख सकते हो, ये यहाँ से ऊपर जा सकते हैं माता जी के मंदिर के पास। यहाँ से आपको ऐसे सीढ़ी चढ़ के ऊपर आना है, ये रास्ता, और ये गेट है। यहाँ से आप अंदर जाओगे तो आपको सामने मंदिर दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले आपको काली माँ का मंदिर आएगा और उसके बाद आएगा चंडिका चामुंडा और नव दुर्गा माता का मंदिर आएगा। तो गाइस मैंने आपको दूसरा रास्ता भी बता दिया है। तो चलिए चलते हैं अंदर, आपको पानेरा हिल्स का फ्रॉड आपको मैं दिखाता हूँ। ये पूरा किला है और आप नीचे देख सकते हो कितनी बड़ी खाई है, और सामने नेशनल हाईवे नंबर 48 आप देख सकते हो। मंदिर से दर्शन करके आप वापस फ्रॉड को देखने जा सकते हो। तो आपको मैं दिखाता हूँ पानेरा हिल्स का फ्रॉड। तो कुछ ऐसी टूटी फूटी हालत में है ये फ्रॉड, आप देख सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे लोग सेल्फी खिंचवाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ये पूरा फ्रॉड है। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पे और कुछ नहीं है फ्रॉड के अंदर, सो आपको संभल के रहना है, पूरी खाई है यहाँ पे। सो गाइस पानेरा हिल्स पे माता जी के दर्शन के अलावा भी एक और अट्रैक्शन है। तो गाइस यहाँ पे सनराइज़ और सनसेट होता है और वो सीन बहुत ही अमेजिंग होता है। सो गाइस इस तरफ सनसेट होगा और ठीक सामने यहाँ से सनराइज़ होता है। तो ये नज़ारा अमेजिंग होता है सनसेट और सनराइज़ का। बीच में आप देख सकते हो चामुंडा माता का मंदिर।
आप बहुत टाइम पहले पानेरा हिल्स पे आए हो तो अभी ज़रूर आएगा, because of यहाँ पे बहुत कुछ चेंज हुआ है और बहुत कुछ नया डेवलप भी हुआ है। तो शाम के टाइम आप आओगे तो आपको सनसेट पॉइंट देखने को मिलेगा और अर्ली मॉर्निंग आओगे तो आपको सनराइज़ देखने को मिलेगा। सो गाइज़, अभी मैं आपको नीचे ले जाता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ रामेश्वर महादेव मंदिर। सो गाइज़, अभी मैं वापस नीचे जा रहा हूँ। मंदिर के दर्शन आपको मैंने करा दिए हैं। चंडिका चामुंडा और नव दुर्गा माता के दर्शन मैंने आपको कराए और साथ में कालिका माता के भी दर्शन कराए और छत्रपति शिवाजी महाराज का जो फ्रॉट है वो भी मैंने आपको दिखा दिया है। जैसे आप नीचे जाओगे तो आपको सामने चांद पीर बाबा की दरगाह देखने को मिलेगी। तो मैं आपको दिखाता हूँ चांद पीर बाबा की दरगाह। सो गाइज़, अभी जो मैंने आपको दिखाई चांद पीर बाबा की दरगाह, उसके पीछे एक स्टोरी है। तो चांद पीर बाबा सत्य और अहिंसा के मार्ग पे लड़ाई लड़ते थे और लड़ाई लड़ते हुए वो शहीद हुए थे और उनका मस्तक यहाँ पानेरा हिल पे पड़ा था और उनका जो शरीर है वो बिलीमोरा में पड़ा था। सो अभी मैं जाने वाला हूँ रामेश्वर महादेव मंदिर के पास और आपको दिखाता हूँ रामेश्वर महादेव मंदिर कैसा है। सो व्रज, आप कहाँ से आए हो?
हम वापिस आए हैं।
वापस आए हो?
जी।
तो पहले भी आप पानेरा आए हो?
हाँ, बहुत बार आते रहते हैं हम तो।
कितनी बार आते हो?
साल में एक दो बार तो होता ही है, क्योंकि हमारा तो नज़दीक है, 15 मिनट होता है घर से आने में तो।
ओके, मेरी तरह आप भी नज़दीक हो। मैं भी वलसाड सिटी से ही हूँ, तो मेरा 5 से 10 मिनट का रास्ता है।
बराबर।
ओके, मेरे साथ विशाल है और क्या पेशकर। ओके, तो नाम थोड़ा अटपटा है, विशाल पेशकर और व्रज।
व्रज।
तो मुझे इन तीनों से मिल के, ओके, आपका नाम? विराट। विराट भी है मेरे साथ, ये आप देख सकते हो नीचे छोटा सा लड़का है। और मुझे इन चारों से मिलके बहुत अच्छा लगा। Thank you guys.
So guys, travel DC को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।
Okay, thank you so much guys. अभी मैं बढ़ रहा हूँ आगे, रामेश्वर महादेव मंदिर आपको दिखाता हूँ। ये है रामेश्वर महादेव मंदिर, तो चलते हैं हम अंदर। और ये है गंगा माता जी का मंदिर और हमें जाना है अंदर। सो यहाँ पे नंदी जी विराजमान है और सामने रामेश्वर महादेव जी का मंदिर है।
सो गाइज़ मैंने पानेरा हिल्स की सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे दी है और चलते हैं गाइज़ हम अभी नीचे। सो गाइज़ अगर आपको पानेरा हिल्स का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि वीडियो कैसा लगा। तो गाइज़ यहाँ से मैं अभी जाने वाला हूँ और आपको tithal beach दिखाने वाला हूँ, साथ में साईं बाबा का टेम्पल और स्वामीनारायण भगवान का टेम्पल आपको दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो में बने रहिएगा। नेक्स्ट वीडियो अभी आने वाला है हमारा tithal beach का। सो इस वीडियो में बस इतना ही। सो गाइस मिलते हैं tithal beach. अभी द्वारिका माई मंदिर आपको मैंने दिखाया है साईं बाबा का, तो वो है साईं बाबा का मुख्य मंदिर।